Hello दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel career update by engineer में। और आज हम लोग बात करने वाले हैं CITS रिजल्ट को लेकर। जैसा कि आपको पता है, जो CITS का रिजल्ट है वो आ चुका है और काफ़ी ज़्यादा, मैंने एक पोल कराया था अपने चैनल पर, तो लगभग 35% लड़के ऐसे हैं जिनके 50 मार्क्स से कम आ रहे हैं। मैंने वहाँ पे एक ऑप्शन दिया था बिलो 50, तो 35% लड़के ऐसे हैं जिनके 50 मार्क्स से कम यहाँ पर नंबर आ रहे हैं। तो वो लड़के काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं, क्योंकि मैंने जो वीडियो एक बनाया था कट ऑफ वाला, उसमें मैंने ये बताया था कि फर्स्ट काउंसलिंग में अगर आपको कॉलेज चाहिए तो कितने मिनिमम मार्क्स होने चाहिए। तो काफ़ी ज़्यादा लड़के परेशान हैं जिनके कम मार्क्स हैं, 40 मार्क्स के आसपास हैं, तो वो परेशान है कि काउंसलिंग कराएँ या नहीं, उनका एडमिशन होगा या नहीं। तो मैं आपको पहली बात यहाँ पे बता देता हूँ कि भैया जिनके 40 के आसपास मार्क्स हैं, 40, 39 या 40 प्लस, वो काउंसलिंग ज़रूर कराइएगा। उनको कॉलेज मिलने की 90% संभावना है, ठीक है, 90% उनको संभावना है कि कॉलेज इस बार मिल जाएगा। क्यों मैं ऐसा कह रहा हूँ? क्योंकि अपीयर्ड जो कैंडिडेट थे उनके फॉर्म रिजेक्ट होने की वजह से कंपटीशन यहाँ पे काफ़ी कम हो चुका है। भैया मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूँ, इसीलिए मैं आज आपके पास प्रूफ लाया हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है CITS 2020 spot admission F three round merit based allotment candidate list. यानी कि आपको पता है फर्स्ट काउंसलिंग होती है, सेकंड होती है, थर्ड होती है, और उसके बाद हमारा होता है स्पॉट एडमिशन, जिसे हम लोग बोलते हैं मॉपअप राउंड। तो पिछली बार सीटों के खाली होने की वजह से 3 मॉपअप राउंड हुए थे, पहला, दूसरा, तीसरा। ये है तीसरा वाला जिसकी लिस्ट मैं आपके सामने लेकर आया हूँ, फाइनल राउंड, यानी कि इसके बाद कोई एडमिशन नहीं होगा, ये फाइनल था, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि कितने नंबर पर एडमिशन हुआ है, तो आपको खुद एक आइडिया लग जाएगा कि भाई हमारा एडमिशन होगा या नहीं। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए जो प्राइवेट ITUT का दिया हुआ है, तो प्राइवेट ITUT का हम लोग देखेंगे नहीं, क्योंकि प्राइवेट ITUT अगर आप 30 से कम नंबर भी है, अगर आप प्राइवेट ITUT से करना चाहते हैं, 30 से कम नंबर भी है तो भी आप कर सकते हैं। आप काउंसलिंग अगर आपकी करना है कि हमको ITUT से करना है, चाहे प्राइवेट हो चाहे स्टेट, तो 30 से कम नंबर है तो भी आप पार्टिसिपेट करिए, आपका एडमिशन हो जाएगा। यहाँ पर भी ये 30 से कम नंबर जनरल और ओबीसी वालों की बात नहीं, जनरल वालों की बात नहीं कर रहा हूँ, जनरल वालों को तो मिनिमम 33 होना ही चाहिए, ठीक है। ओबीसी ईडब्ल्यूएस हैं तो मिनिमम 29 होना चाहिए, एससी एसटी हैं तो मिनिमम एससी एसटी मिनिमम है तो 20 होना चाहिए, इतना तो होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ये देखिए प्राइवेट ITUT की बात हम लोग ना करेंगे। यहाँ पर देखिए भोपाल ITUT, ये स्टेट गवर्नमेंट का, मध्य प्रदेश गवर्नमेंट का ITUT है। तो यहाँ पर देखिए वेल्डर वगैरह में देखिए 47 वेल्डर, देखिए यहाँ पे वेल्डर पर 40-40 नंबर पर एडमिशन हुआ है, ठीक है। देखिए 39 नंबर, यहाँ पे आप खुद देख सकते हैं भोपाल ITUT में 37 नंबर, 31 नंबर, 26 नंबर पर एडमिशन हुआ है, ठीक है। तो भैया कम नंबर है तो पार्टिसिपेट ज़रूर करिएगा, मैं आपको सभी कॉलेज का दिखाऊंगा बारी बारी, ठीक है।
देखिए फिटर का, तो भोपाल ITUT में पैंतालीस पैंतालीस नंबर पर यहाँ पर एडमिशन हुआ है, ठीक है, तिरालीस नंबर पर हुआ है। देखते चलिए आप। इलेक्ट्रीशियन की बात करें तो भोपाल ITUT में देखिए कहाँ तक इलेक्ट्रीशियन कहाँ तक मेरिट गया है इसका, उनचास नंबर तक एडमिशन यहाँ पर हुआ है, ठीक है। अब देखिए बीजू पटनायक ITUT हो गया, जो भुवनेश्वर का ITUT है, ये भी ठीक ठाक ITUT है, स्टेट गवर्नमेंट का, उड़ीसा स्टेट गवर्नमेंट का ITUT है। तो यहाँ पर भी देखिए आप मेरिट लिस्ट आप देखते चलिए। फिटर का देखिए चालीस, उनतालीस, अड़तीस, छत्तीस, चौंतीस, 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 इकतीस, तीस, उनतीस, देख रहे हैं आप। यहाँ पे आप देखिए ये सुजीत यादव जी हैं, उनतीस नंबर पर Biju Patnaik ITUT government of Orissa, यानी कि ये ITUT है, प्राइवेट नहीं है, ये स्टेट गवर्नमेंट का ITUT है, उड़ीसा गवर्नमेंट का। यहाँ पर देखिए उनतीस नंबर पर इनका फिटर में एडमिशन हुआ है, जबकि फिटर ऐसी ट्रेड है जो काफ़ी ज़्यादा डिमांड में रहती है। तो सोचिए उनतीस नंबर पर एडमिशन हो गया, तो अगर आपका चालीस नंबर है भैया तो चालीस नंबर पर आपका एडमिशन क्यों नहीं होगा, और चालीस नंबर पर आपका जो NSTI है वो भी मिलने का चांस है। गारंटी तो हंड्रेड परसेंट नहीं है, लेकिन मिल भी सकता है, ठीक है। तो इसीलिए मैं बार-बार आपसे बोल रहा हूँ कि 40 नंबर के आसपास हैं जिनके, वो काउंसलिंग में ज़रूर पार्टिसिपेट करें। 40 से कम वाले भी कर सकते हैं, रिस्क ले सकते हैं, उनको भी कॉलेज मिलने की पूरी संभावना यहाँ पर है, ठीक है। अब देखिए इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक में, देखिए इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक में सैंतीस, सैंतीस, इकतीस, देखिए ये बीजू पटनायक ITUT का मैं दिखा रहा हूँ। अभी मैं सभी कॉलेज का दिखाऊंगा, NSTIW का भी दिखाऊंगा और जो बॉयज़ और गर्ल्स दोनों के NSTI हैं उनका भी दिखाऊंगा। तो देखिए इकतीस इकतीस नंबर पर इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक में यहाँ पर एडमिशन हुआ है। बस आप देखते चलिए ऐसे। ये पूरी लिस्ट भी मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप में अपने दे दूंगा, लिंक जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके आप इस लिस्ट को डाउनलोड भी कर सकते हैं। देखिए चलिए अब आइए हम लोग बात करते हैं NSTIW की। ये देखिए सब प्राइवेट, ये देखिए कर्नाटका ITUT, Karnataka का जो स्टेट का जो ITUT है, यहाँ पर देखिए पैंतीस नंबर, सैंतीस नंबर, बावन नंबर पर यहाँ पर सभी एडमिशन हुए हैं, ठीक है। तो बहुत ही कम नंबर पर एडमिशन हो जाते हैं। देखिए यहाँ पर सत्ताईस नंबर, ये तो प्राइवेट ITUT है। चलिए आइए हम लोग देखते हैं अब गर्ल्स की जो कॉलेज होते हैं NSTIW उसकी बात कर लेते हैं। थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे ITUT Lucknow भी काफ़ी डिमांड में रहता है, तो उसको भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो लखनऊ ITUT Uttar Pradesh में उनचास नंबर पर स्विंग टेक्नोलॉजी में एडमिशन हुआ है, उनचास नंबर पर स्विंग टेक्नोलॉजी में एडमिशन हुआ है। मैकेनिक RAC का देखिए यहाँ पर हाई है, अस्सी, सतहत्तर, तिहत्तर, सत्तासी ऐसे एडमिशन हुआ है, ठीक है। फिटर का भी देखिए यहाँ पर आपको सब हाई मिलेगा, इलेक्ट्रीशियन भी हाई मिलेगा, कॉस्मेटोलॉजी भी देखिए आपका यहाँ पर साठ, बासठ, साठ। तो ITUT Lucknow का कट ऑफ हमेशा हाई रहेगा, साठ के आसपास नंबर होना चाहिए तभी आपको ये मिलेगा, ठीक है। ये देखिए सब प्राइवेट ITUT का है। अब देखिए हम लोग बात करते हैं NSTI की, क्योंकि NSTI करना आप NSTI से ही काफ़ी लोग करना चाहते हैं। तो देखिए यह है NSTIW Allahabad, यानी कि गर्ल्स का कॉलेज है ये।
तो गर्ल्स जो देख रही होंगी ध्यान दीजिएगा। देखिए ऑफिस मैनेजमेंट पर बत्तीस नंबर में यहाँ में एडमिशन हो गया है मिनिमम, ठीक है। यहाँ पे देखिए ऑफिस मैनेजमेंट में बयालीस नंबर पे भी एडमिशन हुआ है, अड़तीस नंबर पे भी एडमिशन हुआ है। फैशन डिजाइन टेक्नोलॉजी में देखेंगे तो बावन पचास पर यहाँ पर एडमिशन हुआ है, ठीक है। इसी तरीके से देखेंगे तो अड़तालीस अट्ठावन, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक में देखिए छियालीस बयालीस अट्ठाईस नंबर पर भी यहाँ पर एडमिशन हुआ है N S T I W Bangalore में, ठीक है। इसी तरीके से देखिए बेंगलोर का और देखिए N S T I W Bangalore का देखिए अभी जो गर्ल्स हैं उनकी, उनके कॉलेज की बात हो रही है, तो यहाँ पे देखिए पचास इक्यावन अड़तालीस नंबर पर यहाँ पर एडमिशन हुआ है। अब देखिए स्पॉट की ये बात हो रही है, ये स्पॉट जो राउंड पिछली बार हुआ था स्पॉट राउंड थ्री उसकी बात हो रही है। अब ऐसा नहीं है कि आपके चालीस नंबर हैं और आप कह-, कहने लगो कि सर आपने कहा था हमको कॉलेज नहीं मिला तो फर्स्ट काउंसलिंग में ही आपको कॉलेज मिल जाएगा। जी नहीं, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। फर्स्ट में नहीं मिलेगा सेकंड में मिलेगा, सेकंड में नहीं मिलेगा तो थर्ड में मिलेगा, थर्ड में नहीं मिलेगा तो स्पॉट जो राउंड है स्पॉट का राउंड वन उसमें मिलेगा, उसमें नहीं मिला तो स्पॉट राउंड टू में मिलेगा, और अगर थ्री हुआ सीट खाली हुई थर्ड उन्होंने कराया तो थर्ड में मिलेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर N S T I W Indore है, ठीक है, ये गर्ल्स के लिए कॉलेज है। तो देखिए यहाँ पर ड्रेस मेकिंग का देखिए, ड्रेस मेकिंग में तैंतीस बत्तीस तीस तीस नंबर पर यहाँ पर एडमिशन आपका हुआ है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जयपुर में, जयपुर की बात करें, ये भी गर्ल्स के लिए कॉलेज है, यहाँ पर ये भी गर्ल्स के लिए कॉलेज है। देखिए ड्रेस मेकिंग में सैंतीस बत्तीस बत्तीस चौबीस नंबर पर यहाँ पर एडमिशन हुआ है। तो मेरिट देखिए काफ़ी कम जाएगी, लेकिन आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। फर्स्ट में नहीं मिलता है, सेकंड में नहीं मिलता, थर्ड में नहीं मिलता है, तो स्पॉट का वेट करिए, आपको मिल जाएगा। लेकिन आपका एक साल ख़राब होने से तो बच जाएगा, वेट करना पड़ेगा, लेकिन आपको कॉलेज मिलने की पूरी संभावना इस बार है, जिनके चालीस के आसपास भी नंबर यहाँ पर हैं, ठीक है। देखिए आप कट ऑफ देखते चलिए, देखिए Trichy N S T I W Trichy, देखिए चालीस बयालीस तिरपन सैंतालीस उनतालीस, देखिए यहाँ पे पैंतीस नंबर पे भी कॉलेज मिला है कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन में, सी एस ए में, ठीक है। तो कट ऑफ कम जाने की पूरी संभावना है इस बार, क्योंकि इस बार तो और फॉर्म ही रिजेक्ट कर दिए गए। देखिए एन एस टी I तुरा में चालीस चालीस नंबर पर स्विंग टेक्नोलॉजी के कॉलेज यहाँ पर मिल गए हैं। कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन देखिए सैंतालीस पैंतालीस चौवालीस पर मिल गए, और ये सभी एन एस टी I college हैं। देखिए गर्ल्स के कॉलेज हैं एन एस टी I, देखिए सैंतीस नंबर पर, उनतालीस नंबर पर, पैंतीस नंबर पर सभी गर्ल्स के कॉलेज हैं। तो कम नंबर पर देखिए यहाँ पर एडमिशन हो गया है। तो गर्ल्स का चालीस से कम मार्क्स भी है, थोड़ा सा एक दो तीन नंबर, तो वो, वो भी काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकती हैं, कॉलेज उनको मिल सकता है, ठीक है। अब देखिए हम लोग यहाँ पे आ गए N S T I Hyderabad, N S T I V Hyderabad, यानी कि ये, ये कॉलेज कौन सा है, ये बॉयज़ और गर्ल्स दोनों का कॉलेज है, यानी कि यहाँ पे जो एडमिशन होगा वो लड़कों का भी एडमिशन यहाँ पे हो सकता है। अब देखिए यहाँ पर देखिए टर्नर, ये एन एस टी I Hyderabad में देखिए टर्नर का उनतालीस नंबर पर एडमिशन हुआ है। मोहित देखिए कोई लड़का है, टर्नर का देखिए तैंतीस नंबर पर एडमिशन हुआ है, बत्तीस नंबर पर एडमिशन हुआ है। और ये हैदराबाद का कॉलेज है, बढ़िया कॉलेज है ये। क्योंकि क्या होता है देखिए दोस्तों कि बहुत से लड़के कॉलेज ले तो लेते हैं फर्स्ट सेकंड थर्ड Counselling में, लेकिन वो एडमिशन कराने नहीं जाते हैं किसी कारण से, ठीक है। प्रोविजनल एडमिशन कराने नहीं गए, फाइनल एडमिशन नहीं कराने गए। जैसे यूपी का कोई लड़का है, बैंक हैदराबाद में एडमिशन ले लिया, ठीक है, तो फिर बाद में उसका मन बदल जाता है कि भाई हमको हैदराबाद नहीं जाना है, तो वो क्या कर देता है, नहीं जाता एडमिशन लेने। तो जो सीटें खाली होती हैं ना, वहाँ पर इन लड़कों को जो कम Marks वाले हैं उनको मौका मिल जाता है एडमिशन लेने का, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर फिटर का देखते हैं तो फिटर का मिनिमम कितना गया है, फिटर का देखिए मिनिमम पचास गया है, यानी कि एन एस टी I में देखिए हैदराबाद में फिटर का पचास नंबर पे आपका एडमिशन हो जाएगा, हो सकता है, ठीक है, कोई कंफर्म नहीं है, और स्पॉट का आपको वेट करना पड़ेगा। अब देखिए एन एस टी I Bengaluru की बात करते हैं तो देखिए पैंतालीस, चौवालीस, चौवालीस नंबर पर यहाँ पे वेल्डर का एडमिशन हो गया है। और कम नीचे आएगा, देखिए और नीचे आ गया, देखिए यहाँ पर एन एस टी I Bengaluru में अड़तीस अड़तीस नंबर पर वेल्डर में एडमिशन हो गया है, ठीक है। टर्नर की बात करें तो टर्नर में देखिए चालीस नंबर पर एन एस टी I Bangalore अच्छा संस्थान है, टर्नर में चालीस नंबर पर देखिए एडमिशन हुआ है। स्पॉट राउंड की मैं बात कर रहा हूँ, ध्यान से मेरी बात समझिएगा, नहीं तो आप कहेंगे बाद में कि भाई आपने कहा था एडमिशन हो जाएगा, मेरा नहीं हुआ। फर्स्ट में नहीं हो सकता है, सेकंड में नहीं हो सकता है, थर्ड में। ये स्पॉट राउंड की जो मेरिट लिस्ट है पिछले साल की, वो मैं आपको दिखा रहा हूँ, तो आपको वेट करना पड़ेगा, कम नंबर है आपका, तो स्पॉट में आपका एडमिशन होने की संभावना है। देखिए एन एस टी I Bengaluru में उनतालीस नंबर पर देखिए एम ओ ए एम यानी कि machinist and operator advance machinist tool, इन सब का देखिए यहाँ पे एडमिशन हुआ है, ठीक है। अब आइए देखते हैं हम लोग, ये लिस्ट मैं पूरा आपको टेलीग्राम ग्रुप में दे दूंगा, तो आप वहाँ से डाउनलोड करके भी इसको देख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि पूरा बताने लगूंगा तो भाई एक घंटे लगेगा। यहाँ पे देखिए एन एस टी I Calicut में, देखिए एन एस टी I Calicut है, केरल में ये एन एस टी I है। देखिए यहाँ पर वेल्डर का देखिए चौंतीस तैंतीस चौंतीस तैंतीस इकतीस इकतीस, देखिए इकतीस इकतीस नंबर पर एडमिशन हुआ है। क्यों? क्योंकि भाई दूर पड़ता है ये, तो केरल कोई जाना नहीं चाहता है, तो इसलिए बाद में जो लड़के शुरू में लेते भी हैं college first second third counselling में, वो क्या कर देते हैं, बाद में कॉलेज को छोड़ देते हैं, यानी कि एडमिशन कराने जाते ही नहीं, तो स्पॉट में वो सीटें खाली हो जाती हैं। देखिए अट्ठाईस नंबर पर, पच्चीस नंबर पर, चौबीस नंबर पर देखिए आपका यहाँ पर एडमिशन हुआ है। इसलिए मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ कि चालीस नंबर के अगर आप आसपास है तो आप Counselling में पार्टिसिपेट जरूर करिएगा। हालांकि एक हज़ार रुपये आपका लगेगा, एक हज़ार रुपये आपका लगेगा और एडमिशन आप नहीं लेते हैं तो वो बेकार भी जाएगा। लेकिन अगर आप एक बार कोशिश भी नहीं करते तो हो सकता है आपका एक साल ख़राब चला जाए। देखिए ये एक हज़ार रुपये मेरी जेब में तो आएगा नहीं कि ये एक हज़ार रुपये आप मुझे देंगे, निमी के पास जाएगा। लेकिन मैं आपको सही सजेशन दे सकता हूँ कि भाई अगर आपको करना ही है तो आप अपना एक साल बर्बाद क्यों करेंगे। एक हज़ार रुपये का रिस्क लेके देख लीजिए, चालीस नंबर या चालीस के प्लस है, हो सकता है आपका एडमिशन हो जाए, आप कर लीजिए, इसी साल अपना C I T S course complete कर लीजिए, उसके बाद अपना एक्सपीरियंस वगैरह लीजिए, ठीक है। और ये सभी चीज़ें देखिए मैं आपको प्रूफ के साथ दिखा रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं आपको हवा हवाई बता दे रहा हूँ आपका पैसा ख़राब हो जाएगा। देखिए एडमिशन हुए हैं पिछले साल कम नंबर पर, इसलिए मैं सभी चीज़ें आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो इसी तरीके से देखिए एन एस टी I Calicut का है। देखिए हम चेन्नई का हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। देखिए चेन्नई का देखिए वेल्डर का मिनिमम देखिए कितने नंबर पर एडमिशन हुआ है, देखिए कितना कम कट ऑफ गया है चेन्नई का, जबकि चेन्नई एक बहुत अच्छा कॉलेज है। देखिए छत्तीस पैंतीस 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 चौंतीस छत्तीस, देखिए यहाँ पर वेल्डर का पैंतीस नंबर चौंतीस नंबर पर देखिए एडमिशन हो जा रहा है चेन्नई में, ठीक है, क्योंकि दूर कॉलेज है तो कोई जाना नहीं चाह रहा है। देखिए स्विंग टेक्नोलॉजी का हम लोग देखें मिनिमम, तो देखिए स्विंग टेक्नोलॉजी का इकतालीस नंबर पर N S T I Chennai में एडमिशन हो गया है। देखिए प्लम्बर वाले लड़के काफ़ी ज़्यादा परेशान रहते हैं कि प्लम्बर का एक ही कॉलेज है चेन्नई में, एक ही कॉलेज है भाई चेन्नई में, लेकिन देखो कितने कम नंबर पर एडमिशन हुआ है, चौंतीस चौंतीस तैंतीस नंबर पर देखिए प्लम्बर में एडमिशन हो गया है एन एस टी I Chennai में, ठीक है। इसी तरीके से मोटर मैकेनिक व्हीकल वाले देखें तो यहाँ पे देखिए मोटर मैकेनिक व्हीकल का देखिए मिनिमम कितना गया है, इकतीस नंबर पर, देखिए बत्तीस नंबर इकतीस नंबर पर यहाँ पर एन एस टी I Chennai में एडमिशन हो, हो जा रहा है। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ चालीस के आसपास हैं, नीचे भी है तो करिए, लेकिन गारंटी नहीं है, लेकिन चालीस के आसपास हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट क्या नाइन्टी नाइन परसेंट कॉलेज मिलने की संभावना है, ठीक है। अब इसी तरीके से मैकेनिक डीजल में देखिए छप्पन नंबर पर यहाँ पर एडमिशन हुआ है, ठीक है। ये तो बहुत ही नॉर्मल ट्रेड है, इसको तो आ, कोई अप्लाई नहीं करता। तो देखिए यहाँ पर भी चालीस नंबर पर एडमिशन हो गया है। अब बात करते हैं फिटर की। देखिए फिटर के काफ़ी ज़्यादा लड़के रहते हैं, लेकिन देखिए फिटर का भी यहाँ पर देखिए पचास नंबर में आपका एडमिशन हो गया है, ठीक है। देखिए फिटर में चेन्नई में पचास नंबर पर आपका एडमिशन हो गया है। अब देखिए इलेक्ट्रॉनिक में इलेक्ट्रीशियन हम लोग देखते हैं, इलेक्ट्रीशियन देखते हैं हम लोग, इलेक्ट्रीशियन का मिनिमम कितना गया है चेन्नई में, इलेक्ट्रीशियन का मिनिमम चेन्नई में देखिए पचपन नंबर पर एडमिशन यहाँ पर हो गया है, ठीक है। ड्राफ्टमैन सिविल का देखते हैं हम लोग, तो ड्राफ्टमैन सिविल का मिनिमम तिरपन नंबर पर देखिए आपका एडमिशन हो गया है। इसी तरीके से कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन का देखते हैं, तो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन का ये देखिए देहरादून आ गया। कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन का देखिए यहाँ पर, ठीक है, देख लीजिएगा आप इसको। अब देखिए देहरादून का देखते हैं, तो देहरादून का कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन में कितना गया है, देखिए तिरपन नंबर गया है, ठीक है। तो इसी तरीके से आसपास देखिए उनतालीस नंबर, देखिए टर्नर का देखिए, टर्नर का देखिए तो हल्द्वानी में अड़तालीस, पैंतालीस, चालीस, उनतालीस नंबर पर आपका यहाँ पे एडमिशन हो गया है। तो इसी तरीके से आप जितने भी एन एस टी I हैं, मैं ये लिस्ट आपको दे दूंगा टेलीग्राम ग्रुप में, उसमें आप चेक कर लीजिएगा जित ये सभी अपना। और उसके बाद देखिए तीस नंबर पर N S T I Howrah में देखिए यहाँ पर तीस नंबर पर इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक में देखिए यहाँ पे इनका हो गया है। तो बहुत ही कम कट ऑफ पे एडमिशन हुए हैं पिछली बार भी और इस बार भी होंगे, ऐसी बात नहीं कि इस बार भी बहुत हाई जाएगा। देखिए एन एस टी I Mumbai में देखिए टर्नर पर टर्नर का एडमिशन हुआ है चालीस नंबर पर, उनतालीस नंबर पर, चौंतीस नंबर पर, बत्तीस नंबर पर। और एन एस टी I Mumbai एक अच्छा संस्थान माना जाता है, ठीक है। तो ये लिस्ट मैं आपको दे दूंगा टेलीग्राम ग्रुप में, तो आप इसको जाके अच्छे से देख लीजिएगा जो भी एन एस टी I आपको चाहिए। और जिनका चालीस के आसपास मार्क्स हैं उनको सभी लोगों को 99% लोगों को इस बार कॉलेज मिल जाएगा, क्योंकि इस बार कंपटीशन वैसे भी कम हो गया है फॉर्म रिजेक्ट होने की वजह से। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी और ये जो मैंने आपको दिखाया अब आपको विश्वास हो गया होगा कि कम नंबर पे भी कॉलेज मिल सकता है। तो ऐसे ही बने रहिएगा चैनल के साथ, चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिएगा ताकि आगे से कोई वीडियो आए इस तरह की तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंच जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।